हेलो एर्रीवन दिस दंकिता मिश्राइंड और वाचिंग नेक्स्ट नाइन लाइफ आज के इस रिपोर्ट में दिखाएंगे उस एक्टर के बारे में जो की इंदरों काफी लाइम नाइट में हैं जो हम बात कर रहे हैं अभिशेक बच्चन की अभिशेक बच्चन अपनी फ अब अभिशेक की लेटिस्ट वीडियो सामने आ रही है जिसमें वह फुटबॉल खेलते वे नजर आ रही है वैसे ही सोचल मीडिया पर लोगों को यह वीडियो थोड़ी पसंद नहीं आई कुछ लोगों ने जहां positive comments किये तो वहीं कुछ लोगों ने अभिशेक बच्चन को यह बता दिया कि आखिर उनकी retirement की age क्या होनी चाहिए देखें ये वीडियो अभिशेक बच्चन बॉलिवूट के fitner actors में से एक है जो कि अपने fitness पर काफे ध्यान देते हैं खास बात यह है कि acting के साथ साथ अभिशेक बच्चन को खेलना भी काफे पसंद है उन्होंने गुरू बंटी बबली बिग फूर्बुल और घूमर जासी फिल्में दी और साल दर साल अपनी अदाकारी का जल्वा भी दिखाया अब अभिशेक बच्चन लगातार अपने ये प्रोजेक्ट में आगे बढ़ रहे हैं और कई और फिल्मों के साथ हो नजर आने वाले हैं इसे बीच में अभिशेक बच्चन की एक वीडियो सोशल मीडिया पर वारल हो रही है ये वीडियो कहीं न कहीं ट्रोलिंग का शिकार भी बन गई हाला कि वीडियो बेहत खुब्सूरत है इसमें अभिशेक बच्चन फिटनेस का ध्यान रखते हुए है कुछ बच्चों के साथ फुटबॉल खेलते हुए दिखाय दे रहे हैं बता दे कि इस वीडियो में कार्तिक आरेन भी नजर आए थे वल बात करते हैं अभिशेक बच्चन की सोचल मीडिया पर जैसे ही वीडियो सामने आई अभिशेक बच्चन की यूजर्स ने रेटार्मेंट को लेकर के बात कह दी तो चलिए जानते हैं कि आखिर पूरा मामला क्या है दरसल अभिशेक बच्चन हाल में ही अपनी कमड़ी टीम के साथ फुटबॉल खेलते हुए नजर आए इसकी वीडियो अब सोचल मीडिया पर वाइरल हो रही है वीडियो में अभिशेक आर्चे जर्सी, स्पोर्ट शूज, चश्मी और स्पोर्टी लुक में एकदम फिट नजर आ रही है एक्टर इस वीडियो में फुटबॉल खेल रही है एक यूजर ने कहा कि ऐश गई तो ऐश कर रहा है तो एक यूजर ने ये भी कह दिया कि आजकल रहने के लिए क्या कर रही है वहीं कुछ दूसरे यूजर से ये तक कह दिया कि हां अब लाइन चेंज करनी पड़ेगी लेकिन सर इसमें भी आपका रिटार्मेंट एज हो गया है अभिशेक बच्चन के लिए लोगों ने कुछ इस तरीके के कॉमेंट्स दिये हैं वल बात करें अभिशेक की तो आखरे बार इसी साल रिलीज हुई फिल्म घूमर में वो नज़र आये थे फिल्म में उनकी एक्टिंग काफी सराहना की गई वल अभिशेक बच्चन जल्द ही हाउसफुल पाच के शूटिंग में बिजी हुँगे जिसके बाद यही फिल्म साल दो हजार पच्चिस में रिलीज की जाएगी